Friends, welcome my channel Correct Guru. आज मैं आपको लैब असिस्टेंट्स का पार्ट सेवन करवाने वाला हूँ। ये लैब असिस्टेंट्स के अलावा जो अदर एग्जाम है, SSC exam है, UPSC exam है, उनके लिए भी स्पेशल क्लासेज हैं। और आपको पता होना चाहिए lab assistant exam, Rajasthan laboratory assistant exam, प्रयोगशाला परीक्षा का, प्रयोगशाला सहायक परीक्षा बोलते हैं हिंदी में इसको, इनका एग्जाम होने वाला है अभी, उसके फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो लैब असिस्टेंट की ये पार्ट सेवन क्लास रहेगी, ऑलरेडी छः क्लासेज चैनल पे आ चुकी है। तो पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, लाल रक्त कणिकाओं की औसत आयु कितनी होती है? लाल रक्त कणिकाओं की औसत आयु, लाल रक्त कणिकाएं क्या कहते हैं अंग्रेजी में? आरबीसी कहा जाता है। आरबीसी होता है रेड ब्लड सेल। इनकी जो औसत आयु कितनी होती है, इसका आंसर आपको बताना है। तो इनकी औसत आयु होती है 120 दिन। कितनी होती है? 120 दिन तक आरबीसी की लाइफ होती है। उसके बाद में आरबीसी क्या हो जाता है? डेड हो जाता है। आरबीसी क्या हो जाता है? मर जाता है। कितने से स्टार्टिंग होता है? 20 से 120 दिन। इसका क्या आएगा आंसर आएगा, एग्जैक्ट आंसर क्या आएगा? 20 से 120 दिन। आपको पता होना चाहिए मिनिमम 20 दिन और मैक्सिमम 120 दिन तक आरबीसी की औसत आयु होती है। अब मैं आपको बता दूं आरबीसी का काम क्या है। आरबीसी होती है लाल रक्त कोशिकाएं, उनका काम होता है ऑक्सीजन की सप्लाई करना ब्लड के अंदर। ब्लड होता है उनके अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई करने का काम आरबीसी करती है। आपको इसका आंसर पता चल गया होगा। और आरबीसी में एक प्रकार का खनिज पाया जाता है जिसका नाम है हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन में एक प्रकार का प्रोटीन मिनरल्स होता है, उसको क्या कहते हैं? आयरन्स। आपको पता है ये चीजें। तो Correct Guru चैनल पे जो भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, आप आपको बता दूं इस क्लास की जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। आप टेलीग्राम चैनल से लिंक ज्वाइन होना चाहते हो तो इसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। और आप अगर ऐप में भी जाके टेलीग्राम चैनल को सर्च कर सकते हो, वहाँ पे Correct Guru नाम सर्च करोगे तो आपको चैनल का जो आइकन है वो दिखाई दे जाएगा। तो पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, एक सौ बीस दिन होगा। सत्तानवे प्रतिशत ऑक्सीजन का परिवहन रक्त में किस रंग की कणिकाओं से होता है? सतानवे प्रतिशत होता है ब्लड के अंदर, जो ब्लड के अंदर ऑक्सीजन फ्लो होता है, ऑक्सीजन का जो सप्लाई होता है वो सत्तानवे परसेंट होता है। वो किस रंग की कणिकाओं से होता है? कौन से रंग की कणिकाएं होती है? रेड ब्लड सेल होती है या व्हाइट ब्लड सेल होती है? इसका राइट आंसर बताना है। विलयन नहीं होता, जालक भी नहीं होता, आरबीसी होएगा इसका राइट आंसर। लाल रक्त कणिकाओं के अंदर सतानवे परसेंट ऑक्सीजन की सप्लाई होती है। मैंने आपको बताया था आरबीसी का काम है ब्लड के अंदर ऑक्सीजन को सप्लाई करना, तो सत्तानवे परसेंट जो काम है वो कौन करता है? आरबीसी करता है, लाल रक्त कोशिकाएं। आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि पूछा गया है डायरेक्ट, आप क्या बताओगे? Liver है वो मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। Liver को हिंदी में यकृत या जिगर भी कहा जाता है, आपने पढ़ा होगा जिगर या यकृत एक ही बात होती है। तो जिगर या यकृत Liver होता है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। और Liver है वो किसका हिस्सा है? पाचन तंत्र का हिस्सा है। पाचन तंत्र आपने पढ़ा होगा, डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र का हिस्सा है Liver, आपको पता होना चाहिए। अब आपको मैं बता दूं, Liver जब किसी व्यक्ति का खराब हो जाता है तो उसका पाचन तंत्र बुरी तरह से प्रभावित हो जाता है, डाइजेस्टिव सिस्टम। आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यकृत ग्रंथि का, Liver ग्रंथि का वयस्क में वजन लगभग कितना होता है? तो कितना वजन होता है इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या आएगा? 1.2 से 1.5 kilogram. B option is correct answer. एक से डेढ़ डेढ़ किलोग्राम के बीच में Liver का वेट होता है। तो आपको पता होना चाहिए Liver का वजन, औसत वजन कितना होता है? एक से डेढ़ किलोग्राम, एक पॉइंट दो से एक पॉइंट पाँच किलोग्राम के बीच में इसका एग्जैक्ट आंसर आएगा।
आमाशय कितने घंटे तक भोजन का संग्रहण कर लेता है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप। आमाशय, आमाशय क्या होता है? स्टोमक कहते हैं, जिसको पेट कहते हैं आप अंग्रेजी में, अंग्रेजी में स्टोमक कहा जाता है और हिंदी में क्या कहते हैं? पेट कहते हैं। और आमाशय साइंस का नाम है। कितने घंटे तक भोजन का संग्रहण कर लेता है? कितने घंटे तक आमाशय के अंदर, स्टोमक के अंदर भोजन पड़ा रहता है? उसका राइट आंसर आएगा चार से पाँच घंटे तक भोजन है वो आमाशय के अंदर रहता है। उसके बाद में भोजन डाइजेस्ट होना शुरू होता है। तो भोजन डाइजेस्ट होने की प्रोसेस है, प्रक्रिया वो कितनी स्लो है, आप सोच ही रहे होंगे कि चार से पाँच घंटे में क्या होता है, भोजन है वो आमाशय के अंदर रहता है, उसके बाद में डाइजेस्ट होता है। तो भोजन डाइजेस्ट होने की जो प्रोसेस है, भोजन पचने की जो दर है मानव शरीर में, वो कितनी स्लो है। तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। जो भी क्वेश्चन है वो Correct Guru चैनल पे बताए जा रहे हैं। क्लास को, अगर आप क्लास को जो पीडीएफ है वो आपका कहाँ मिलेगा? टेलीग्राम चैनल पे। अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक जरूर करें। अब मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ले चलता हूँ। आमाशय की पेशीय दीवार के संकुचन से, आमाशय की पेशीय दीवार के संकुचन से भोजन अम्लीय जठर रस से पूरी तरह मिल जाता है, उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? आमाशय की जो पेशीय दीवार के संकुचन, आमाशय स्टोमक होता है, उनकी जो मसल्स दीवार होती है, जो मसल्स का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, जो मांसपेशियां होती है, उनका संकुचन होता है, तो भोजन अम्लीय जठर रस से पूरी तरह किस में मिल जाता है, उसको क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? काइम कहते हैं। जठर रस क्या होता है आपको पता होना चाहिए। गैस्ट्रिक Glands होती है जठर ग्रंथि, और वो क्या पैदा करती है? जठर रस पैदा करती है, और उस जठर रस का नाम होता है एच सी एल। क्या नाम होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जो भोजन को पचाने का काम करता है। क्या करता है? भोजन को पचाने का काम करता है। उसे क्या कहते हैं? उसको क्या कहते हैं जो पूरी तरह से जठर रस से मिल जाता है? आमाशय की पेशी दीवार के संकोचन से भोजन अम्लीय जठर रस से मिल जाता है, उसको क्या कहते हैं? काइम कहते हैं। क्या कहते हैं? Chyme. D option is correct answer होगा। एरिन, एक्वापोरिन और पेप्सिन नहीं होगा, तीन ऑप्शन गलत है। D option is correct answer, chyme इसका राइट आंसर आएगा। जलीय आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का जानते हो, जीव जंतुओं का वर्गीकरण होता है, नाइन्थ क्लास में पढ़ा है। आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में श्वसन, जो सांस से रिलेटेड जो संरचना होती है उसको क्या कहा जाता है? क्लोम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्लोम कहा जाता है। आपको क्वेश्चन दोबारा पढ़ना होगा, ध्यान से सुनिए। आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में जो श्वसन प्रक्रिया होती है, सांस लेने से जो संबंधित प्रोसेस होती है, उस प्रोसेस, उस संरचना को क्या नाम दिया गया है? क्लोम कहा गया है। नेफ्रॉन किडनी का पार्ट है, ये दोनों ऑप्शन अलग हो गए, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? C option is correct answer, क्लोम इसका राइट आंसर होगा। और आर्थ्रोपोडा है वो जीव जंतुओं का सबसे बड़ा वर्गीकरण है, जीव जंतुओं का सबसे बड़ा संघ है, उसको क्या कहते हैं? आर्थ्रोपोडा को कहते हैं। ध्यान से समझ में आ गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वस्थ मनुष्य लगभग कितनी मिलीलीटर वायु प्रति मिनट की दर से अंतःश्वासित या निश्वासित कर सकता है? मतलब प्रति मिनट ए, स्वस्थ मनुष्य लगभग कितनी मिलीलीटर वायु मतलब बाहर निकालता है और अंदर लेता है, तो कितनी मिलीलीटर एक मिनट में? 6000 से 8000 मिलीलीटर वायु है वो बॉडी के अंदर लेता है और उसको बाहर निकालता है। अंतःश्वासित का मतलब होता है बाहर निकाल, अंदर लेना, और निश्वासित का मतलब होता है हवा को बाहर निकालना। एक मिनट में 6000 से 8000 मिलीलीटर है जो हवा है वो बॉडी के अंदर आती जाती रहती है। ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? 1774 में किसने करी ऑक्सीजन की खोज? ऑक्सीजन आपने पढ़ा होगा, ऑक्सीजन एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर परमाणु क्रमांक 8 होता है और परमाणु द्रव्यमान 16 होता है। आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। तो ऑक्सीजन की खोज की थी जोसेफ प्रीस्टले ने। C option is correct answer. Oxygen की खोज की थी 1774 में, नाइन सेवनटीन सेवेंटी फोर में जोसेफ प्रीस्टले ने ऑक्सीजन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरे पौधे के बढ़ने में वायु की एक अनिवार्य भूमिका है, यह किस वैज्ञानिक ने प्रयोग करके बताया था? हरे पौधे होते हैं उनके बढ़ने में वायु होती है, हवा की एक कंपलसरी मतलब कोई स्पेशल प्रायोरिटी है, हवा है ना, उसके बगैर पौधों का क्या नहीं होता, ग्रोथ नहीं होता। तो किस वैज्ञानिक ने यह बात बताई थी? उस वैज्ञानिक का नाम है जोसेफ प्रीस्टले। कौन सा वैज्ञानिक है? जोसेफ प्रीस्टले ने हवा की एक अनिवार्य भूमिका बताई थी हरे पौधों के अंदर, जिसने ऑक्सीजन की खोज की थी। तो C option is correct answer. Joseph Priestley ने वायु एक अनिवार्य तत्व है पौधों के बढ़ने में, हरे पौधे के बढ़ने में, तो यह वैज्ञानिक थे जोसेफ प्रीस्टले। बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है। अमोनिया किस जीवाणु के जरिए नाइट्राइट में बदल जाता है? अमोनिया, अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। अमोनिया का फॉर्मूला क्या होता है? एन एच थ्री। और अमोनिया के किस जीवाणु के जरिए, कौन सा जीवाणु होता है उसके जरिए नाइट्राइट में बदल जाता है, तो उस जीवाणु का नाम होता है नाइट्रोकोकस। क्या बोलते हैं उसको? नाइट्रोकोकस जीवाणु होता है। उसके कारण क्या होता है? अमोनिया होता है वो नाइट्राइट में बदल जाता है। अमोनिया क्या होता है? एन एच थ्री, और वो किसमें बदल जाता है? नाइट्राइट में बदल जाता है। तो किसके कारण कौन सा जीवाणु होता है? नाइट्रोकोकस जीवाणु। जो भी क्वेश्चन है वो Correct Guru चैनल पे बताए गए हैं। क्लास अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और शेयर भी करें। और बाको, और बाकी आपको अदर एग्जाम की तैयारी करनी है, जैसे आपको एनसीईआरटी कवर करना है, साइंस एनसीईआरटी पढ़ना है, आपको और भी मतलब एग्जाम की तैयारी करनी है, आपको कोई प्रकार का कंटेंट पढ़ना है, तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके उन क्लासेस को आप अच्छी तरह से देख सकते हो। तो ये था पार्ट सेवन्थ जो लेबोरेटरी असिस्टेंट एग्जाम से related Correct Guru. Press the subscribe button for new updates. मिलते हैं नई अपडेट्स के साथ, नई क्लासेस के साथ। Thank you.